मैं Asad Khan professor biotechnology Aligarh Muslim University. आज मैं आपके सामने एक वीडियो ये बताना है कि treatment failure क्यों होता है। किसी भी इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए जब पेशेंट एडमिट होता है, डॉक्टर एक एंटीबायोटिक देता है, नहीं काम करती, फिर दूसरी एंटीबायोटिक देता है, वो भी काम नहीं करती, फिर तीसरी एंटीबायोटिक देता है, वो भी काम नहीं करती, और ऑल लाइन ऑफ एंटीबायोटिक्स जो हैं वो यूज़ हो जाती हैं और पेशेंट जो है वो डेथ हो जाती है उसकी। एंड इस तरह के बहुत से केसेस है, मेरे पास भी बहुत से केसेस ऐसे हैं, सैम्पल्स ऐसे आए जिसमें मैंने ये देखा कि पंद्रह दिन बाद या बीस दिन बाद पेशेंट की वेंटिलेटर पे डेथ हो गई या पेशेंट की जो है आईसीयू में क्रिटिकल कंडीशन आईसीयू में डेथ हो गई and he may not और she may not cured. तो उसकी मेन वजह जो है वो ये है कि जो एंटीबायोटिक दी जा रही है वो रेजिस्टेंस है उसके अंदर, बैक्टीरिया के अंदर, जिसकी वजह से इन्फेक्शन या बीमारी हुई है। तो मेजर प्रॉब्लम जो इस वक्त है वो ये है कि डिटेक्शन नहीं हो पा रहा है। पेशेंट का सैंपल जाता है, कम से कम दो से तीन दिन लगते हैं लैब में ये पता करने के लिए कि किस एंटीबायोटिक्स, कौन सी एंटीबायोटिक काम करेगी, कौन सी एंटीबायोटिक काम नहीं करेगी, जिसे हम ससेप्टिबिलिटी टेस्ट कहते हैं कॉमन लैंग्वेज में। कोई अभी ऐसा तरीका नहीं है कोई जिससे हम ये पता कर लें कि साहब हम within no time, within a second और within a minute we can say कि साहब हम ये एंटीबायोटिक इस पर इफेक्टिव होगी। ये वजह है कि पेशेंट का जो treatment है वो डिले होता है। डॉक्टर अपने एम्पेरिकल treatment स्टार्ट करता है अपनी समझ से, या मौजूदा दौर में जो एंटीबायोटिक्स चल रही होती हैं या जिस तरह के पेशेंट्स आते हैं वो एंटीबायोटिक्स देता है और वो हिट एंड ट्रायल होते हैं। मान लीजिए उसने एम्पिसिलिन दी, एम्पिसिलिन ने काम नहीं किया, उसने कैनामाइसिन दी, उसने कैनामाइसिन ने काम नहीं किया, उसने स्ट्रेप्टोमाइसिन दी, मिसाल के तौर पर। तो ये हिट एंड ट्रायल से पेशेंट्स के अंदर डिटोरिएशन होता है, वीकनेस आती है और पेशेंट का treatment प्रॉपरली नहीं हो पाता और पेशेंट जो है वो अगर ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन में है या सीवियर कंडीशन में है, एज ज़्यादा है या न्यूनेट है, न्यू बॉर्न है, इन्फेक्शन हो चुका है उसको, तो उसके डेथ होने के चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं। तो drug resistance बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम है, हम सब जानते हैं, और इसको कैसे दूर किया जाए इसके लिए हमें अपने आप को प्रोटेक्ट करना है इन्फेक्शन से सबसे पहले। सो कोशिश करें कि हमें इन्फेक्शन हो ही ना, ताकि treatment की ज़रूरत ही ना पड़े। So prevention is always better than cure. दूसरा ये कि लैब्स ऐसी हैं इस वक्त जो इस पे काम कर रही हैं, कैसे हम डिटेक्शन, इसका क्विक डिटेक्शन कर लें, ब्लड सैंपल से, यूरिन सैंपल से या थोरेसिस लवाज से क्विक सैंपल लेके हम उसको डिटेक्ट कर लें और ये पता कर लें एंटीबायोटिक्स कौन सी इस पर इफेक्टिव होगी। इस पर काम बहुत सी लैब में काम हो रहा है, इंडिया में भी काम हो रहा है, बाहर भी काम हो रहा है, और हमारी लैब में भी इस पर फोकस हो रहा है कि कैसे हम ऐसी डिवाइस डेवलप करें और ऐसी ऐसा सिस्टम डेवलप करें जिससे हम Within no time within five to ten minutes हम ये पता कर लें कि साहब इसमें इन्फेक्शन जो है उसमें रेजिस्टेंस किस एंटीबायोटिक्स के अगेंस्ट है, लिहाजा वो एंटीबायोटिक्स ना दी जाएं और वो एंटीबायोटिक्स दी जाएं जिसके अगेंस्ट रेजिस्टेंस नहीं है, ससेप्टेबल हैं। अगर इस तरह हम कर लेंगे तो मैं समझता हूँ कि हम पेशेंट्स को क्योर को क्योर जल्दी कर सकते हैं, पेशेंट की लाइफ को बचा सकते हैं और हम मॉर्टेलिटी रेट जो है इस वक्त हमारे यहाँ antibiotic resistance की वजह से जो बढ़ रहा है, कंटिन्यूस बढ़ रहा है, और मैंने पिछली वीडियो में भी कहा था कि हमारी मॉर्टेलिटी रेट बढ़ रहा है और हम by twenty fifty ten million death will take place just because of the antimicrobial resistance. लिहाजा हमें इस पर गौर करना है, कोशिश करना है और हमें अपने आप को इससे बचाना है, इन्फेक्शन से बचाना है। और इन्फेक्शन अगर हो जाता है तो एंटीबायोटिक्स को मिनिमम यूज़ करना है, एंटीबायोटिक्स का यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं करना है। मैं हर उसमें ये बात कहता हूँ कि एंटीबायोटिक्स का ओवर यूज़ और मिस यूज़ से जो है ये प्रॉब्लम पैदा हो रही है और हम अपने आप को अवॉइड करें ताकि एंटीबायोटिक्स ज़्यादा ना लें। मैं समझता हूँ ये मैसेज जो है वो इंपॉर्टेंट मैसेज है जनरल पब्लिक के लिए भी, और अगर कोई फिजिशियंस और क्लिनिशियंस इसको सुन रहे हैं तो मैं समझता हूँ उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है कि बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स को प्रिस्क्रिप्शन नहीं करना चाहिए अनटिल अनलेस हमें क्लिनिकल सेंस से ये पता चले कि हम पेशेंट का स्टेटस क्या है, इसमें डिटोरिएशन कितना हो चुका है या कब तक ये सर्वाइव कर सकता है, और हम कौन सी बेस्ट, जब तक हमें बेस्ट एंटीबायोटिक्स मिल ना जाए, इफेक्टिव एंटीबायोटिक्स मिल ना जाए, उस वक्त तक हम पेशेंट का treatment शुरू ना करें, वरना ये हमारी एक बड़ी मिस्ट्री रहेगी कि हम कभी एक एंटीबायोटिक दें, कभी दूसरी दें, तीसरी दें, और पेशेंट किसी एंटीबायोटिक को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है और उसकी वजह से उसके अंदर उस एंटीबायोटिक्स का इफेक्ट और साइड इफेक्ट्स डेफिनेटली पेशेंट के ऊपर हो रहा है, चाहे वो इन्फेक्शन कंट्रोल हो रहा है नहीं हो रहा है, लेकिन साइड इफेक्ट उस एंटीबायोटिक्स का हो रहा है। हमारी गट माइक्रोबायोम इफेक्ट हो रही है, उसके पूरी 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 डिसबायोसिस की वजह से पूरा हमारा मेटाबॉलिज्म इफेक्ट हो रहा है, पूरा हमारा ह्यूमन सिस्टम इफेक्ट हो रहा है, पूरी फिजियोलॉजी इफेक्ट हो रही है, जो पता भी नहीं है बहुत से लोगों को कैसे इफेक्ट होती है। तो लिहाजा एंटीबायोटिक्स का यूज़ कम करें, मिनिमम करें और कोशिश करें कि हम इन्फेक्शन से बच सकें। मैं समझता हूँ यही एक मैसेज आज की इस वीडियो में है। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much.